उत्रप्रदेश भाजपा में पिछले कुछ समय से उत्ल पुथल जारी है इसी बीच हाल ही में राहूल गांदी के करीबी माने जाने पूर्व केंद्रिय मंत्री एवं यूपी में ब्राम्हर चेहरा जितिन प्रशाद ने भाजपा का दामन थामा बीचेपी में शामिल होने के बाद भाजपा नेता जितिन प्रशाद पहली बार लखनों पहुँचे एरपोर्ट पर कारेकरताओं ने जोर शोर से उनका स्वागत किया जिसके बाद पार्टी मुख्याले पहुँचे पार्टी मुख्याले में स्वतंत्र देव सिंग से मुलाकात की मुलाकात के बाद मुख्याले में अपने समर्थकों को भी बीजेपी में शामिल कराया जिसके बाद भात्वा मुख्याले से निकल कर सीम आवास पर पहुँचकर सीम योगी से मुलाकात की। सीम से मुलाकात के बाद भात पाने ताज जितिन प्रशाद ने क्या कुछ कहा। कुछ दिन पहले ही अधर्णिया प्रधान मंत्री जी और प्रदेश राष्ट्य अध्यक्ष नडड़ा जी और ग्रह मंत्री जी के नित्रित व मादरशन में मुझे भात्य जनता पाटी परिवार में सदस्ता ग्रहन करने का अफसर भी मिला और आज पहली बार अपने ग्रह प जन जन तक पहुंचेंगी और कैसे पार्टी का संगठन मजबूत होगा ताकि हम देश और प्रदेश की सेवा और मजबूती से कर सके इस पेचर चाहिए अभी इसमें तमाम लोग आपको बीज़ेपी लाटे किस तरीके से क्या के चैलेंज़ेंगे पहले साब से कई लोग दुदे प्रे में अबहरी उत्सा है हमारे समर्थकों में और यह जो मैंने निड्ने लिया यह जन भावना के इच्छा के अनुसार लिया और यह स्पष्ट दरशाता है कि हमारे कारकरता और जहां से मैं आता हूं भासत दोर से भारी उत्सा है और क्योंकि पाटी में मजबूत सशक संगठन भी है नित्रत भी है दिशा भी सपश्ट है तो जो ये पाटी का भारते जंता पाटी मैंने देखा है कि नीती नीतियों पे निड़ने उनका कर्यानवन उसमें संगठन और कारकरताओं की भावनाओं को लेके ही किया जाता है और मैं अपना स्वभा के समझता हूँ कि मैं इसका हिस्सा हूँ हाला कि ये मुलाकात किस बज़े से हुई है ये साफ नहीं है लेकिन कायश लगा जा रहे हैं कि चुनाओं से पहले आने वारी भूमिका पर चर्चा संभव है